जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। 83 movie एक बार फिर से चर्चाओं में आ गई है और इस बार उसका चर्चा में आने का कारण, मतलब क्या कारण बताऊं मैं आपको। ये मूवी को काफ़ी ज़्यादा हाइप मिली थी, काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन मिला था, काफ़ी लोगों ने इसके बारे में बातें कही थी। उसके बाद भी ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर अपना खुद की लागत निकालने में भी सफल नहीं हो पाई। हाँ, ये कह सकते हैं कि भैया इसने 100 करोड़ का बिजनेस किया था, लेकिन अगर कोई मूवी पड़ी ही 200 करोड़ की हो और वो 100 करोड़ की बिक पाए तो आप बताइए ना उसने लागत आखिर कैसे निकाली। अब ऐसे में इसको ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने की बात की जा रही है, लेकिन उसके साथ में ये सवाल भी खड़ा हो रहा है कि जिस मूवी को लोगों ने थिएटर में जाके नहीं देखा, क्या वो उस मूवी को अपने बिस्तरों पर लेटकर देखना चाहेंगे? कबीर खान के डायरेक्शन में बनी और Ranveer Singh की मुख्य भूमिका से सजी स्पोर्ट्स ड्रामा 83 साल 2021 में क्रिसमस के मौके पर रिलीज की गई थी। हालांकि फिल्म के साथ कई चीज़ें बेहद खराब रहीं। इसे समीक्षकों ने तो खूब सराहा, मगर सिनेमाघरों में उतने दर्शक देखने नहीं आए जितने की उम्मीद जताई जा रही थी। मेकर्स के लिए यह बात घाटे का सौदा साबित हुई। अब ये फिल्म बड़े पैमाने पर दर्शकों के बीच पहुंचने के लिए तैयार है और रिपोर्ट्स हैं कि 83 का डिजिटल प्रीमियर एक नहीं बल्कि दो दिग्गज ओटीटी प्लेटफॉर्म पर किया जाएगा। एक न्यूज़ डेली के मुताबिक 83 को नेटफ्लिक्स और डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर साथ-साथ रिलीज किया जाएगा। ये बात कहने की नहीं है, लेकिन दोनों प्लेटफॉर्म देश के टॉप 5 सब्सक्रिप्शन बेस वाले हैं। दोनों जगहों पर फिल्म आने से ये एक बड़े दर्शक वर्ग तक पहुंचने में कामयाब होगी। फिल्म में Ranveer Singh ने Kapil Dev की भूमिका निभाई है, जबकि दीपिका पादुकोण उनकी पत्नी के किरदार में है। इन दोनों के अलावा भी 83 में एक से बढ़कर एक कलाकार मौजूद हैं जिन्होंने की अलग-अलग भूमिकाएं निभाई थी। इनमें पंकज त्रिपाठी, ताहिर राज भसीन, जीवा, साकिब सलीम, जतिन शर्मा, चिराग पाटिल, दिनकर शर्मा, हार्डी संधू, एमी वर्क, नीना गुप्ता और बोमन ईरानी जैसे कलाकार शामिल हैं। 83 सच्ची घटनाओं पर बनी फिल्म है। फिल्म की कहानी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप में भारत की पहली जीत पर आधारित है। भारत की टीम युवा थी और वो ऐसे में Kapil Dev उसके कप्तान बने। हालांकि किसी को पता नहीं था कि भारतीय टीम दो बार की विश्व कप चैंपियन वेस्टइंडीज को हराकर खिताब जीत लेगी। टूर्नामेंट में भारत की गिनती सबसे फिसड्डी टीमों में से की गई थी, मगर जब टूर्नामेंट शुरू हुआ तब टीम इंडिया ने तमाम मुश्किल हालात से गुजरते हुए वो कारनामा कर दिखाया जिसने न सिर्फ भारत बल्कि विश्व क्रिकेट की तस्वीरें ही बदल के रख दी। विश्व कप के इतिहास में दोबारा वैसा रोमांचक जीत कभी देखने के लिए नहीं मिली। रिपोर्ट्स के मुताबिक नेटफ्लिक्स ने फिल्म के हिंदी राइट्स खरीदे हैं, जबकि डिज्नी के पास तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम के राइट्स हैं। कमल हसन, नागार्जुन की कंपनियों ने रिलायंस के साथ मिलकर फिल्म के तेलुगु और तमिल वर्जन को प्रेजेंट किया है। इसी को लेकर पृथ्वीराज और सुदीप की कंपनियों ने मलयालम और कन्नड़ वर्जन को प्रेजेंट किया है। बताया जा रहा है कि स्पोर्ट्स ड्रामा को 18 से लेकर 25 फरवरी के बीच में स्ट्रीम किया जा सकता है। ये फिल्म 5 भाषाओं में बनी थी और सिनेमाघरों में रिलीज की गई थी। रिलीज से पहले स्पोर्ट्स ड्रामा की हाइप देखने को मिली थी। कोरोना महामारी ने फिल्म पर बहुत असर डाला और इसकी मेकिंग के साथ रिलीजिंग भी प्रभावित हुई थी। इसे काफ़ी पहले रिलीज किया गया था, बाद में क्रिसमस की तारीख मुकर्रर की गई थी। हालांकि क्रिसमस वीकेंड का 83 का फायदा उठाने में नाकाम रही थी। रिलीज के बाद रणवीर की फिल्म कई मोर्चों पर फंसी हुई नजर आई। एक तो पहले से ही मौजूद दो फिल्मों ने इसे बॉक्स ऑफिस पर बहुत नुकसान पहुंचाया था। फिल्में थीं अल्लू अर्जुन की पुष्पा द राइज का हिंदी वर्जन और दूसरी हॉलीवुड की स्पाइडरमैन नो वे होम। 83 के सामने दोनों फिल्मों की कमाई हैरान करने वाली थी। पुष्पा के हिंदी वर्जन ने जहां 106 करोड़ की कमाई करी, वहीं स्पाइडरमैन के सभी संस्करणों की बात करें तो वो 200 करोड़ के पार थी।
तिरासी के हिंदी वर्जन ने मात्र 102 करोड़ रुपए की कमाई करी। पुष्पा भी कई भाषाओं में रिलीज हुई थी। साउथ की भाषाओं में रिलीज की गई तिरासी को बहुत दर्शक नहीं मिले। कोरोना की तीसरी लहर के शोर ने भी फिल्म को नुकसान पहुंचाया। रिलीज के बाद ही आशंकाएं सामने आने लगी थी कि नाइट कर्फ्यू और भीड़ को कंट्रोल करने के लिए जो नियम कायदे बनने तमाम इलाकों में फिल्म के खिलाफ लिया गया। यहाँ तक कि दिल्ली समेत कई शहरों में सिनेमाघर बंद भी कर दिए गए। क्रिसमस पर ही ओटीटी पर एक्सक्लूसिव रिलीज हुई अतरंगी रे ने भी दर्शकों को महामारी के शोर में एक बेहतर विकल्प दिया। खैर अब फिल्म ओटीटी पर है तो शायद दर्शकों का टोटा खत्म हो जाए, लेकिन उसके बाद भी इस मूवी के जितने फैंस होने चाहिए थे उतने फैंस निकल कर सामने नहीं आए। अब इफ एंड बट वाली सिचुएशन में आप बहुत सारे रीजंस बता सकते हो कि ऐसा हुआ होगा वैसा हुआ होगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो भी चीज़ें सामने आई हैं वो शायद उतनी बुरी ना होती अगर मूवी को ओटीटी पर पहले ही रिलीज़ कर दिया गया होता। मेरी स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।